UGC Net की जो है वो form आ चुकी है June 2024 के लिए और इसके बाद जो दिसंबर वाली आएगी उसके लिए भी ये वेडियो 100% valid रहेगा तो देखो इसमें जो है वो आपको अगर आप SC category से बिलॉंग करते हो तो आपको जो है वो 15% डिजरवेशन का benefit मिलता है तो उसके लिए जो है वो एक SC certificate देना होगा तब ही आपको जो है वो डिजरवेशन का benefit मिल पाएगा तो उसके लिए जो है वो ये देखो एक पेज का SC या फिर ST दोनों के लिए same ही format रहता है लेकिन SC की बात करें तो SC में जो है वो ST वाली चीज़े नहीं होगी तो आपके पा नया certificate बनवाने की जरूरत नहीं है लेकिन अगर इस format से आपके certificate चीज़े नहीं match कर रही है तो आपको यह नया certificate बनवाने की जरूरत पड़ेगी अगर आपको SC या फिर ST certificate के बारे में जानकारी चाहिए कि यह certificate कैसे बनता है तो उसके regarding मैंने बहुत ही detail वीडियो आपको ब अगर आपके लाइफ में भी problems है और अगर आप उसको सटिक solution नहीं मिल पारा है तो आप इनके वीडियो देखके आपको काफी clarity आएगी आप इनके एप पे भी जा सकते हो आजार परसांत एप जो है वो Google Play Store में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा इनकी चैनल पे आप तो लगबग जो है वो चार करोड से जादा लोग जो है वो जूट चुके हैं और इनकी जो वीडियोज होती है वो day to day life से related होती है जो की काफी जो है वो आपको insightful education यहाँ पे मिलता है तो आप जो हुए इनकी वीडियोज और एप को एक बार जरूर देखना नाम याद करना वहाँ पर आपको जो हो SCST certificate के regarding जैसे questions हो सकती है आपकी कि digitally signed certificate valid है या manual वाला English में certificate चाहिए या फिर हिंदी में ब्लॉक से बनवाए तहसील से या फिर HDO से या DM से या फिर आपका certificate कब तक valid रहता है format के regarding कि कौन सा language में आपका means regional language में आपका certificate acceptable होगा या नहीं तो जो सील हो गया इन सभी के बारे में भी जो हो मैंने बहुत ही डीटेल में बता दिया है तो वो सब भी आप उस वीडियो को देख लोगे तो आपकी जो maximum query होगी वो clear हो जाएगी और यहाँ पे exactly date तो नहीं में इंसेंड है कि आपका जो है वो SC का certificate कब तक बना होना चाहिए लेकिन हाँ अगर आपका certificate का format match कर रहा है और recent का ऐसा नहीं है कि मतलब 2020 के बाद का है तो usually formats तो अभी तक चेंज नहीं होई है तो format अगर चेंज नहीं होई है तो आपका certificate 100% acceptable होगा बस address हिन सभी का ध्यान रख लेना कि address आपका permanent address जो आप form में fill कर रहे हो वही हो ताकि बाद में कभी जो है वो miss class ना हो और जो name father's name यह सभी होती है वो सभी में भी कुछ भी गलत ना हो और अगर ग preparation की बात करें तो अगर आप mock test लेने का सोच रहे हो तो बहुत ही अच्छी खासी आपको जो है वो प्रैक्टिस करने के लिए आप test book app से अपनी preparation कर सकते हो इसका link मैंने आपको description box में दे दिया है वहां से आप जो हो test book app को download कर सकते हो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर psychology, education, geography, economics, electronics, science, law तो इन सभी subjects के लिए आपको test series यहाँ पर देखने को मिल जाएगी अगर आप इसकी बात करें तो देखो यहाँ पर प्रिविएस यर questions papers पी रहती है जो आपके लिए बहुत ही helpful रहेगा और साथ ही आपको बता दे कि आप जो है वो इसके साथ chapter test subject wise test और full test की भी जो है वो आप preparation मॉक्रेश दे सकते हो और अगर इसकी pricing की बात करें क्योंकि free तो मिलेगा नहीं देखो इसकी pricing जो है वो fluctuate करते रहती है लेकिन जैसे अभी जो है वो one year की पास इसको आपको 399 में मिल रही है और three years की पास जो है आपको 549 में मिल रही है लेकिन मैं आपक कूपन कोड दे देता हूं JBYY16 इस कूपन कोड को आप अपपलाई कर दोगे तो फिर आपको जो है वो 10 to 20% का discount देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आपको आपको कूपन का apply कूपन का option आड़ाय ना इस पर आपको tap करके coupon कोड इंटर कर दोगे तो आपको जो है वो 10 to 20% का discount देखने को मिलेगा अब इसमें जो है वो सिर्फ देख लेना कि पहले आपकी जो subject हैं उन subject अगर इसमें available है तभी आप test series को purchase करना वरना test series को purchase मत करना और एक बार और कि इसमें जो है वो जितने सारी examinations होती है SSC, banking, teaching की examinations जैसे UGC net हो गई या फिर आप जो भी ये सभी examinations देख रहे हो उन सभी की आप जो हो त्यारी यहां से कर सकते हो mock test के लिए भी और live coaching के लिए भी